तो राम राम जी कैसे हो आप सब मैं सुमित तो भाई आज के वीडियो में हम नए ड्राइबर्स के लिए इस्पेशली जो नए अभी अभी जरोंने कार चलाना सीखा है उनके लिए कुछ टिप्स बताने वाले हैं कुछ ऐसी टिप्स में दूँगा जिसके बारे में मुझे ल पूछ रहे हो अगर आप एक्सपर्ट हो तो आपको बूनट देखे या न देखे आपको वैसे ही आइडिया हो जाता है ठीक है दूसरा चीज भाई दो डाउट मेरे पास आये थे लोगों के दो मतलब डाउट क्या उनकी शिकायत हैं थी कि एक तो उनकी होंडा मेज की चली गहीं तो इसका मतलब कहीं न कहीं हम भी गलती कर रहे हैं अब वो क्या गलतियां हैं वो मैं आपको पतांगा और उनको हम कैसे सुधार सकते हैं तो ऐसे ही कुछ नए ड्रावर्स के लिए दो तिन टिप्स हैं जो के आज मैं आपको देने वाला हूँ तो अगर आपने अभी कार चलाना सीखा है या नई कार लेने वाले हो तो भाई इस वीडियो को पूरा जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आ जाए तो इसको लाइक भी जरूर कर देना तो चलिए सीधे शुरू करते हैं आज का वीडियो तो भाई सबसे पहली चीज जो मैं आपको त पतानी क्या बात है वो लोग है न क्या करते हैं यह जो साइड और वीम है हमारे है इनको बंद रखते हैं इनको ऐसे रखकर गाड़ी चलाते हैं और बहुत सारे मैंने नए ड्रैवर्स को भी देखा है जो कि इसी तरह गाड़ी चलाते हैं और वीम को बंद रखकर तो भाई हमें बिलकुल नहीं करना चाहिए जी हाँ ये हमारी बहुत बड़ी गलती है हमें हमीशा ORVM's खोल कर गाड़ी चलानी चाहिए और ORVM's को हमें सेट कैसे करना है ये इस्तिती है मेरी आप देख लो ठीक है मतलब हमें जो है ORVM में पीछे वाला जो डोर है न देख रहा है आपको पीछे वाला डोर मतलब हलक आसा 10% ORVM पर 10% से कम हिस्से पर हमें अपनी गाड़ी का पिछला हिस्सा नजर आना चाहिए इसे मैं आप उदर देख लो ये न मोगाल थोड़ा आके हो किया वैसे ये है मेरी पोजीशन तो इतना हिस्सा हमें पीछे का दिखना चाहिए अपनी गाड़ी का भी और बाकी का हिस्सा बाहर रोड की तरफ होना चाहिए तो ऐसी कंडिशन होनी चाहिए ORVM की ये है ORVM को सेट करना और भाई ORVM खोल कर हमें गाड़ी चलानी चाहिए जी हाँ इसके दो फायदे हैं वो मैं आपको बता देता हूँ देखो एक तो हमें पीछे का सब पता लगा रहेगा कि कौन हमारे पीछे आ रहा है ओवर्टेक करने में गाड़ी चलाते समय हमें सारी चीज नजर आती रहती है ठीक है इसमें क्या होता है हमें केबल अपने जस्ट पीछे का दिखाई देता है लेकिन हमारे साइड में कोई बाइक वाला आपको पता ये इंडिया है भाई लेफ्ट साइड से भी ओवर्टेक कर देते हैं बाइक वाले मुर्कता कहूंगा भाई आपको बुरा लगे हो सकता है बुरा लग रहा हो किसी को लेकिन ये मुर्कता है हमें हमेशा ORBM खोल कर गाड़ी चलाना चाहिए दूसरी चीज बाहर से बता दिता हूँ देखो जब भी आप गाड़ी को मालो आप नए ड्रावर हो आपको आइडिया नहीं है लेकिन जब भी आप गाड़ी को किसी वाहन के पास से निकाल रहे हो है ना तो आपको इतना आइडिया हो जायागा ना कि मेरी गाड़ी का शीशा लग रहा है नहीं लग रहा है या फिर यह ORVM है ना तो यह चीज भाई बहुत जरूरी है जब भी गाड़ी में बैठो ORVM खोल कर ही गाड़ी चलाओ इनको सेट करके गाड़ी चलाओ अपने हिसाब से जैसे मैंने बता है अब बात करते हैं दूसरी चीज की तो देखो भाई दूसरी चीज क्या है दूसरी नहीं बताते या जो भी आपको गाड़ी से खा रहा है वो नहीं बताता देखो कभी भी किसी भी चीज में चाहे आब बायक हो या कार हो चाहे कोई भी वाहर हो चाहे ट्रेक्टर हो चाहे ट्रक हो भाई सभी क्लच में आपको हलका सा प्ले देखने को मिलेगा प्ले मतलब य वह क्या है तो हम करते क्या है, जैसे मानलो मैंने गाड़ी स्टार्ट करी ठीक है, अब मैंने ग moyर डाला और गाड़ी को मैं चलाने लगा है आज मैं क्या करता हूँ, गाड़ी मेरी चल रही है, लेकिन मेरा जो ये पैर है, ये इसी पैर रखा रहता है, माहिलो गाड़ी मेरी स्पीड में चल रही है, 60-70, मेरा फिफ्ट गेर लग गया, मुझे अब क्लच का जरूरत नहीं है, मैं हाईवे पर चल रहा हूँ, लेकिन फिर भ परसेंट जल्दी जाने वाला है आप क्लच पर लोड डाल रहे हो बिना मतलब आप अपने क्लच को खराब कर रहे हो कुल मिलाकर बात यह है भाई कि हमें क्लच पर पेर रखकर गाड़ी नहीं चलाना है अगर बंपर ट्रेफिक में आप चल रहे हो तो बात अलग है अधरवाइस भाई बिलकुल गेर डालो क्लच पैसे पेर हटालो डेट पेडल है उस पर रखलो तो इस चीज के आदर डालो मैं आपको और गेट खोल के दिखा दूँ एक बार यह देखिए ठीक है केर डाला क्लच दवाई क्लच दवाई गेर डाला पेर हटाया बिलकुल साइड में डेट पैडल पर रखलो नीचे रखलो अगर बंपर टू बंपर ट्रैफिक में हो तो तो आपको पता है ऐसे ही चलाना पड़ेगा हलका हलका दबाया छोड़ा दबाया छोड़ा वो दिक्कत नहीं है लेकिन ये जो प्ले वाली कंडिशन है इसमें हमें क्लच को प्रेस करके नहीं रखना मतलब बिना मतलब यहाँ पर हमें इस पर लोड नहीं डालना है तो भाई अब जो अगली चीज आती है लास्ट चीज जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये है कि भाई मानलो हम लाई ट्रैबर हैं हमें अपना जो है गाड़ी का बॉनट नहीं दिख रहा मानलो इस तरह से हमें गाड़ी दिख रही है तो चलिए पहले चलते हैं एक मिनट बाहर ठीक है तो सपोज करो इतना उचा हमारा जो आपके गाड़ी है वो कितना होगी जाद से यादा इतना उची उसका बंपर मतलब रियर बंपर इतना उपर होगा इससे उपर नहीं होगा ठीक है लास्ट इतना महलू है तो आप इसको देख लो अपको यहाँ तक यह वाला जो पाइप है से नीचे-नीचे इतना ही होगा इतने उचाई तक ही आपको गाड़ी का बंपर और टायर्स यह जो बंपर है यह इतना ही उचा बैठेगा ये ठीक है ये और वो हिस्सा बराबर निकलेगा आपका दोनों का तो इस चीज को आप देखो इतना एडिया आपको रखना है है ना कि सामने वाली गाड़ी का बंपर हमें देख रहा है या नहीं अब इस चीज को मैं करके दिखाता हूँ आपको अब यह करता हूँ पर लेगा तो भाई अब जैसे हमारे सामने गाड़ी खड़ी हुई है ठीक है मैंने जो आपको निशान बताया था वह उपर वाला जो पाइप है वह मान लो आप है इतना उच्छा सामने वाली गाड़ी का बंपर है ठीक है अब भाई मैं गाड़ीयों की बात बता रहा हूं वह समझे लेना लेकिन एक आईडिया हो जाएगा आपको इससे अच्छा घासा अब सब्सक्रोथ करो अभी मुझे दिखाई दे रहा है यह मेरी सिटिंग पोजीशन है अभी भी मुझे दे रहा है अभी मुझे दिखाई दे रहा है और आप नहीं दिख देखो भाई इतनी जगए इतनी स्पेस अच्छी खासी बच रही है ठीक है मतलब चार फिट है चार फिट का डिस्टेंस आपको मिल रहा है तो इतनी दूर गाड़ी रोके लो भाई कोई बुराई नहीं है आपकी गाड़ी सेफ सामने वाला भी सेफ और जो बहुत जादा जल बेस्ट तरीका है स्टार्टिंग के लिए कि आप इतनी दूर गाड़ी रोक लो कि आपको सामने वाले का बंपर दिखना बंद हो जाए जैसी आपको सामने वाले गाड़ी का बंपर दिखना बंद हो गया आप अपनी गाड़ी वही रोक लो आप भी सेफ रहोगे सामने वा अगर फिजिकली बॉडी बॉडी देखोगे आपकी तो आपकी गाड़ी सेफ अगर इस तरह से आप अपनी गाड़ी को रोख लेते हो थोड़ा पहले ही सामने वाले बाहां से है ना और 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 वीम्स का अगर आप यूज करते हो तो तो ये चीज कुछ दिन फॉलो कर लो उस इस तरह से आप एक सुरक्षित कार ड्राइविंग कर सकते हो ठीक है बाकी बॉनट का मैंने आपको बता दिया भाई दीरे दीरे चलाते चलाते अंदाज हो जाता है तो इस बज़े से के गाड़ी बहुत बढ़ी है लेकिन मुझे बॉनट नहीं दिखाई दे रहा आप अप अंदाज लगाना सीख लो थोड़े जर्माइप परफेक्ट आप अपने आप ही हो जाओगे तो ये भाई कुछ तीन टिप्स थे आप सभी के लिए अगर ये तीनों आपको पसंद आ गये हो तो इसको लाइक से रूप कर देना वीडियो को चलिए मिनेंगे जल देख नई वीडियो में तब तक लिए जय हिंद जय भारत